इस बार हम महाकाव्य स्वरूप एवं लक्षण इस विषय पर विस्तार से चर्चा करेंगे। जी डॉक्टर साहब।
खंड काव्य के संदर्भ में कुछ जानते हुए तुम लोगों ने ये पढ़ा था, ये जाना था कि काव्य के दो रूप होते हैं, गद्य काव्य और पद्य काव्य। जब खंड काव्य तुमने पढ़ा तो देखा कि पद्य काव्य के तीन भेद हुए, महाकाव्य, इसके प्रबंध काव्य और मुक्तक काव्य। मुक्तक काव्य के साथ यह भी तुमने देखा कि महाकाव्य और खंड काव्य के साथ कुछ निबद्ध या अनिबद्ध काव्य की चर्चा है जो तुम लोगों के स्तर पर नहीं। मुख्यतया प्रबंध काव्य में महाकाव्य और खंड काव्य। खंड काव्य के विषय में तुम लोगों ने देखा था कि जीवन के एक अंग या किसी एक घटना को लेकर खंड काव्य का निर्माण होता है और उस संदर्भ में एक सहज जिज्ञासा तुम लोगों में उत्पन्न हुई थी कि अगर जीवन की एक घटना या एक अंग को लेकर खंड काव्य का निर्माण होता है तो फिर जीवन के व्यापक रूप को लेकर एक विशाल काय भाव जगत में आकर जिस काव्य की रचना होगी, उसे क्या स्वीकार किया जाएगा? वास्तव में वो महाकाव्य है जो पद्यमय रचना तो है ही, साथ ही एक विशाल काय रचना है जिसमें जीवन के विभिन्न रूपों का दृश्य प्रस्तुत किया जाता है। अगर हम देखें कि महाकाव्य के स्वरूप को एक आकार में, एक लिपि में, एक परिभाषा में बांधने की कोशिश करें तो हम ये कह सकते हैं कि महाकाव्य वह विशाल काय प्रबंधात्मक, सर्गमय, सर्गबद्ध कह लीजिए, पद्यमय रचना है, जिसमें जीवन का व्यापक स्वरूप विराट धरातल पर प्रस्तुत किया जाता है। इसके लिए एक ओर तो जीवन की विभिन्न परिस्थितियाँ होंगी और दूसरी ओर होगा विराट धरातल। अब ये तुम लोग देख रहे हो कि ये प्रबंध काव्य एक ओर तो विशाल काय है, सर्गबद्ध है, पद्यमय है और जीवन की विभिन्न परिस्थितियों को प्रस्तुत करने के कारण एक विराट स्वरूप लेकर खड़ा होता है। अब अगर हम ये देखें कि इसको हम जानेंगे कैसे, तो हम ये कह सकते हैं कि इसके कुछ लक्षण होते हैं।
उन लक्षणों के विषय में बताएँ बच्चों को डॉक्टर साहब।
हाँ, अब जब लक्षण की बात करते हैं तो बड़े साहित्य मनुष्यों ने सबसे पहले चर्चा कर दी कि महाकाव्य सर्गबद्ध होता है और उस सर्गबद्ध महाकाव्य का एक नायक होता है जो उदात्त गुण संपन्न किसी उच्च वंश में उपस्थित होता है। कुछ संस्कृत विद्वानों ने तो यह कहा कि सर्गबंधो महाकाव्यम तत्रैको नायक सुरा सद्वंशा क्षत्रियो वापि धीरोदात्त प्रतापवान। अर्थात वो नायक या तो देवता होगा या उच्च कुल में उत्पन्न कोई राजा होगा या उदात्त गुण संपन्न कोई कुलीन व्यक्ति होगा। इस प्रकार जो महाकाव्य है, वो अलग अलग खंडों में अलग अलग सर्गों में अलग अलग टुकड़ों में विभक्त होगा और एक एक सर्ग के अंतर्गत कुछ विभिन्न जीवन के अंगों का निरूपण होगा। महाकाव्य का दूसरा लक्षण है कि उसमें अंगी रस श्रृंगार होगा या वीर होगा। महाकाव्य में अंगी रस श्रृंगार अथवा वीर की जब चर्चा करते हैं तो कहते हैं एक एवं भवेद अंगी श्रृंगारो वीर एवं। अंगी रस श्रृंगार होगा या वीर होगा, लेकिन अन्य रस होंगे, वे अंगी रस के अंग बनकर आएँगे।
श्रीमान, ये अंगीरस और अंगरस से क्या अभिप्राय है?
ये बात आपने बड़ी उचित पूछ ली है। सहजतया लोग ये मानने लगते हैं कि अंगी रस का अभिप्राय प्रधान रस है और जो उसमें अन्य रस सहायक रूप में आए हैं, वे अंग रस है।
जनसाधारण यही समझता है। जी।
वास्तविकता यह है कि जो उसका प्रधान रस है, वही मुख्य रस है। उसी को केंद्र में रखकर रचनाकार या महाकाव्यकार महाकाव्य का निर्माण करता है। अन्य जो भी रस आएँगे, वो अंगी रस या प्रधान रस के पोषक होंगे। केवल सहायक नहीं, पोषक होंगे वो उसी ओर।
उसके सहायक बनकर आएँगे, पोषक होंगे।
उदाहरण के लिए हम आपको बता दें, मान लीजिए कोई एक व्यक्ति जो उसका नायक है,
जी। जी।
उसका मुख्य रस वीर है या अंगी रस वीर है, श्रृंगार लाना चाहता महाकाव्य तो उस पुरुष के व्यक्ति व्यक्तित्व पर अगर आसक्ति कहीं किसी नारी की दिखाई गई श्रृंगार में तो उस आसक्ति का मुख्य केंद्र उसकी वीरता होगी, उसकी सुंदरता नहीं होगी।
जी। वीरता होगी, सुंदरता नहीं होगी,
इसलिए जो अन्य रस होंगे, वे अंगी रस के पोषक अब तीसरा लक्षण है, उसकी कथा वस्तु इतिहास पर आधारित या सज्जनों के चरित्र पर आश्रित होगी।
पोषक होंगे।
महाकाव्यकार कहता है, इतिहासोद्भवम वृत्तम अन्यद्वा सज्जनाश्रित या तो इतिहास पर आधारित होगा, पुराण पर आधारित होगा, या किसी सज्जन के लोक विश्रुत चरित्र पर आधारित होगा।
उदात्त चरित्र होगा, क्योंकि महाकाव्य एक व्यापक धरातल पर समाज के कल्याण के लिए होता है, इसलिए उदात्त चरित्र की प्रस्तुत की जाएगी, जो जन निर्माण में, जन भावना निर्माण में, जनरुचि निर्माण में सहायक।
सहायक हो।
अब हम चौथे लक्षण की ओर चलते हैं। सहजतया यह कहा जाता है कि इसमें आठ या आठ से अधिक सर्ग होते हैं। ये सर्ग न तो अधिक बड़े होंगे और न अधिक छोटे होंगे। प्रश्न है, ये आठ होंगे या आठ से अधिक होंगे?
आठ या आठ से अधिक?
यही प्रश्न है।
जी।
आपके प्रश्न का मंतव्य मैं समझ गया।
जी।
कहीं कहीं ये लोग ले आते हैं कि आठ से अधिक ही सर्ग होने चाहिए।
जी हाँ।
ये त्रुटि इस प्रकार हुई कि आचार्य विश्वनाथ ने कहा, नाति स्वल्पा, नाति दीर्घा, सर्गा अष्टाधिका इह। सर्ग न तो बहुत लंबे होने चाहिए, न बहुत छोटे होने चाहिए, और अष्टाधिक सर्ग होने चाहिए। लोगों ने पढ़ने में भूल की और अष्टाधिक को अष्टाधिक कर दिया।
इसी कारण यह भ्रम की स्थिति उत्पन्न हो गई।
इस कारण ये भ्रम ये इसलिए हुआ कि अष्ट आठ से अधिक ही हूँ।
जी।
अष्टाधिक का मतलब है कि आदि में आठ मने आठ से शुरुआत हो।
जी हाँ।
आठ हो या आठ से अधिक हो।
अधिक हो।
अगला लक्षण है, प्रारंभ में देवनमन, आशीर्वचन या वस्तु निर्देश होगा। ये सहजतया जब महा महाकाव्य का प्रारंभ करते हैं तो महाकाव्य का प्रारंभ सर्वप्रथम देव नमन से होगा। रघुवंश इत्यादि में वागर्था संपर्क वागर्थ प्रतिपत्तये जगता पितरो वंदे पार्वती परमेश्वरो। रामचरित मानस में तुलसीदास जब लिखते हैं तो उनका भी नमन से ही शुरू होता है। वंदना करते हैं। वर्णानाम अर्थ संगानाम रसानाम छंद साम अपनी मंगलानांच करतारो वंदे वाणी विनायको। तो महाकाव्य का प्रारंभ देव नमन से होगा कहीं कहीं आशीर्वचन से होगा। मंगल कल्याण होगा, जैसे भरत वाक्य नाटक में अंत में वहाँ प्रारंभ में ही लोक कल्याण और आशीर्वाद का उच्चारण महाकाव्यकार करता है। और कहीं कहीं वस्तु निर्देश से होता है कि हम ये कथा वस्तु प्रस्तुत करने जा रहे हैं।
जा रहा है।
नाना पुराण निगमागम सम्मतम यत की बात गोस्वामी जी करके ये करते हैं, भाषा निबद्ध मति मंजुलमा, जो राम का चरित्र है उसको भाषा में प्रस्तुत करने जा रहे हैं। अब अगला है, एक सर्ग में प्राय एक ही प्रकार के छंद का प्रयोग होता है, किंतु किसी किसी सर्ग में एकाधिक छंदों का भी प्रयोग होता है। छंद वस्तुतः काव्य के रूप को पद्यबद्ध करने में सहायक होते हैं।
जी।
कहीं शिखरणी है, कहीं वंशस्थ है, कहीं घनाक्षरी है, कहीं कविता है, कहीं सवैया है। सहजतया काव्य में यह चर्चा आती है कि कुछ भावों को व्यक्त करने के लिए कुछ निश्चित छंद अधिक अनुकूल बनते हैं।
जी।
तो जब एक रस को लेकर, एक भाव को लेकर एक सर्ग में महाकाव्यकार चल रहा है तो सहजतया देखा जाता है कि एक सर्ग में एक प्रकार के छंद का प्रयोग करता है।
जी।
और सर्ग अंते, सर्ग के अंत आते आते कहीं छंद बदल देता है, कहीं अगले छंद, अगले सर्ग में भाव बदलता है तो छंद बदल देता है।
अगले सर्ग की सूचना होती है ये?
कहीं कहीं ये होता है, सर्गांते भावी सर्गस्य कथाया सूचनम भवे। ये साहित्यकार कहता है साहित्य शास्त्र जानने वाले कहते हैं, जब सर्ग का अंत होने लगे तो महाकाव्यकार को चाहिए कि आगे आने वाले सर्ग की सूचना दे दे।
जी। जी।
इससे यह होता है कि जो पाठक है या जो श्रोता है, उसकी जिज्ञासा बढ़ जाती है और पढ़ने में कदाचित रुचि अधिक हो जाती है उसकी।
अजीत भैया जी।
और अंत में देखें आप, महाकाव्य की रचना का लक्ष्य व्यापक मानव समाज के कल्याण के लिए होता है। सबसे बड़ी बात तो यह है, जब काव्य की बात करने लगता है काव्यकार या साहित्यकार, तो सबसे पहले कहता है कि व्यापक धरातल पर जो सबका कल्याण करे वो तो महाकाव्य है, क्योंकि वो एक के कल्याण की बात नहीं करता है, विश्व बंधुत्व की बात करता है, जन जन के कल्याण की बात करता है।
जी।
गोस्वामी तुलसीदास ने तो रामचरितमानस में सीधे स्पष्ट कर दिया कि कीरति भनिति भूति बलि सोई, सुरसर सम सब कहाँ हित होई।
सुर सब कहाँ
जिस काव्य के निर्माण में, जिस चरित्र की संयोजना में, जिस नायक के चरित्र निरूपण में संलग्न महाकाव्यकार ये भाव रख के चले कि इसके चरित्र से शिक्षा पाकर एक व्यापक समाज, और अच्छी बात हो कि समग्र समाज चरित्र के निर्माण में एक प्रगति प्राप्त करेगा, उन्नति प्राप्त करेगा, वो तो महाकाव्य उत्तम है। और जिनको केवल विनोद के लिए या मनोरंजन के लिए पढ़ा जाता है, उसे महाकाव्य कह पाने में महाकाव्यकार को भी संकोच होता है, क्योंकि वो लक्ष्य से कहीं अधिक भटका हुआ होता है।
कठिनाई है। जी। सिर्फ़ लक्षणों के आधार पर महाकाव्य को समाज उतनी प्रतिष्ठा नहीं देता है जब तक उसका उद्देश्य महत्व न हो। ये कहने का तात्पर्य है आपके।
जब तक महा, देखिए काव्य का महत्व ही यह है कि वो जनरुचि का परिष्कार करे।
जनरुचि का परिष्कार करे।
अब ज़रूर कुछ ऐसी वृत्तियाँ पनपने लगी हैं जहाँ व्यावसायिकता बनी, वहाँ साहित्य जनरुचि को केंद्र में आकर निर्मित होने लगा।
जी।
जबकि वास्तविकता यह है कि जनरुचि का परिष्कार साहित्य करे।
जी हाँ, सच।
तो महाकाव्य का तो यही लक्ष्य होना चाहिए और ये महाकाव्यकार इन लक्षणों को लेकर रचना करते हैं।
जी। इन लक्षणों को लेकर महाकाव्य रचना की जाती है। डॉक्टर साहब, एक जिज्ञासा है, महाकाव्य के तत्व क्या होते हैं, इस पर भी थोड़ी रोशनी डालें।
तुमने बड़ा उत्तम प्रश्न किया है। वास्तव में तत्व के बिना तो किसी किसी चीज़ का निर्माण नहीं होता है। तत्व किसी वस्तु के निर्माण में अनिवार्य घटक होते हैं।
तत्व से तात्पर्य अनिवार्य घटक से है।
हाँ जिनके बिना वस्तु का निर्माण नहीं हो सकता।
जी।
तो महाकाव्य किन घटकों पर आधारित कौन से घटक ऐसे हैं जिनके बिना महाकाव्य नहीं बनाया जा सकता है?
जी।
महाकाव्य की रचना नहीं हो सकती।
नहीं हो सकती है।
वास्तव में वे तत्व हैं कथा वस्तु या कथानक कह लीजिए, नायक और अन्य पात्र, क्योंकि पात्रों के बिना महाकाव्य का निर्माण नहीं हो सकता।
रचना संभव नहीं है जी।
क्योंकि महाकाव्य का लक्ष्य या केंद्र मुख्य रूप में जिस पर महाकाव्य आधारित है और जो सरसता उत्पन्न करता है, वो है रस।
रस।
तो तीसरा तत्व रस है और चौथा एक व्यापक उद्देश्य के लिए महाकाव्य का निर्माण होता है, इसलिए उद्देश्य और प्रतिपाद्य ये चौथा तत्व है।
जी। चौथा तत्व चौथा तत्व है।
इस बार हम लोगों ने महाकाव्य के स्वरूप और लक्षण पर विचार किया।
जी।
आपने एक बड़ा अच्छा प्रश्न पूछा महाकाव्य के तत्व के विषय में, उसका उल्लेख तो किया गया है, किंतु ये बड़े सरस और बड़े गंभीर विषय हैं, इसलिए इनकी चर्चा अगली बार जब हम लोग मिलेंगे तब की जाएगी।
जी। सर्गांत की तरह इसकी सूचना दी गई है। जी। जी।